अश्कार स्वागता आपका इंडियनीज में आज हम आपको लेकर हैं मिदाशा और शेत्र सुजान पर मैं जहां यह तो इसी की प्रिक्षा जो है दिने के मार में क्लेर किया है और उसके उपर जो हम बिस्तार बुक्षे चर्चा करें आपको यह बता दे कि इस से पहले जो यह अपर आभी आत I am सब बात करते हैं सब बात करते हैं यहां पर रुटे हैं यहां प्रिक्षा कूछ हो यह पर लूट और लेकर सबमाege करने क्या करते थे खना परिक्षा पास की तो मेरे टूटल चार अटप्ट्स होए ने यह परिक्षा पास की की कजिए आयुस को के ती त्यूटल चार अऀस सते हैं तो मेरे टूटल चार उसके त हे तरह की काई कहाँ अगाता कोवी नाइंटिन में वापिस एंडिगट से हमिर पुराना पड़ा उसके बाद मैंने सेल स्टड़ी से ही इसकी त्यारी स्टार्ट की दोज़ार बीशनों ने सफल रहा और 2021 में भी मैंने यह पाया कि इन सबसेक्वेंट अडेम्ट्स में मैंने कॉंप्रिहंसिव स्टड़ी जिसके कारूं मुझे लगता है कि इस बाद मुझे सफल्ड़ा है सर अगर हम बात करा हैं किपना ताउम आप उसके लिए बेदे भे और क्योंकि आप जॉब भी करते हैं क्या जॉब करते हैं उसके बारें थोड़ा हमारे अश्कों को बताएं अब फर्वरी दोजार थेश में मुझे प्रोसेस इंजिनेर के पद पर जलशक्ति विवाद में सफलत राप्त हुई थी और मैंने जॉइन किया था उसे हमिरपूर चीफ इजिनेर आफिस में तो तुवारी से पहले तो उसके बारे में मैंने विस्ताइब पुरवक ज़ारे सब्सक्राइब करता था तो मैं कुशिश करता था कि शाम के समय में मैं इसके लिए समय दूए और सुभा के टाइम दी मैं कोशिश करता था कि जल्दी उठकर मैं त्यारी स्राट करूं तो आफ आर्स में जब मेरे डूटी नहीं होती थी तो मैं इसके लिए टाइम स्मेंट करता था और I think कि क्यूंकि मैंने पहले भी त्यारी कि तो मुझे रिजिन करना था और अपने को अपडेट करना था तो कंग घंटों पुड़ाई करके भी मुझे सफलता प्राथ हो सकती थी यह चीज मेरे दिमाग में थी और इसी कोई मैंने अपनाया और इस कारण से मुझे लगता है कि असाफल हुआ इस में आगर बात करें होता है कि कोई भी सख्रा पिकना नहीं ब बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम कोशिश करते हैं कि जो कोई एस्पेरेंट क्लियर किया है इस एक्जाम को जो करें हमारे हम उसको फालो करें उनकी बताई बातों को सुनें लेकिन मैं यह कहना चाहूंगा कि हर एक विक्ति का इस परिक्षा को पास करने का एक अपना मैथड ह करना है क्योंकि अगर हम किसी के सट पाटर्न पर चलने कोशिश करेंगे तो डिफिकल्टी आएंगी इस परिक्षा में फेलियर्स भी आना स्वभाविक है वह सकता है कोई फेस्टर डब में इसे क्लियर कर दे लेकिन हो सकता है कि अधिक्तर एस्पिरेंट्स को इसको क्लियर करने में समय लगे अधिक्तर डगना नहीं है फेलियर्स को अनलाइज करना है उसके बाद जिने समझना है कि हमारी गल्टी कहा हो यह अगर हम उसे इंप्रूब करेंगे तो हम से रूर सफल होंगे सब्सक्राइब करेंगे और जो यहां जो बच्चे आपके साथ लिजाम दिया है और इस लिजाम से पीछे रह चुके हैं तो उनको क्या संब्स अपनी तरफ से आप दोने चाहेंगे और उसके पर क्या अमल करेंगे और पढ़ाही यह आप क्या कहीं कि यूपीएसी की परिक्षा देखने में डिफिकर्ट लग सकती है वो सकता है कि आपको फेलियर्स भी आएं हो सकता है कि आपको कोई जॉब कर रहे हैं तो आपको त्यारी का टमय और टाइम मिले समय मिले ना मिले लेकिन इस परिक्षा को पास करने का एक ही तरीका है कि अगर हम आज करने जोगा जो है नशीक योड जा रहा है उनके लिए आप क्या संदेश देना जाएंगे अपन दर्फ से इसके कही कारण हो सकता है वेकिन जो को भी कारण हो मैं यूद के लिए ही कहना चाहूँ रहा है कि आपको आपकी लाइफ को प्रैक्टिकली सोचना है अगर आप अपने उपर काम करेंगे तब ही आप अपने देश के लिए लिए परिवार के लिए औह खुद के लिए भी कुछ अच्छा करने के योग्यों बनेंगे अगर आप ड्रेख समैं तो इससे आपका भी मुक्सान भावा शर्वाद बात करेंगे किस तरह से पढ़ाई करते थे किस तरह से पढ़ाई करते थे उसका इसकी लिए उसके वारें जानते हैं किस तरह से इस अफलबगी को अपने बीजी रहता है तो क्या होगा कैसे कर रहा है लेकिन इसका पढ़ने का अपने सूच पॉजिटिव अपने बेटे के ऊपर किसी बरकार के कुई बलत आदत नहीं है तो माबाप की सबसे बड़ी संपत्ती ही होती है हमें बहुत रूशी है हमें गरब है अपने बेटे के ऊपर किसने जो है बहुत अच्छी पॉलबदी प्राब्द की है और आगे भी बहुत अच्छा काम करेगा हमारा इसके लिए यही है कि जहां भी जाए लगन से काम करें और हर आदम की जहां तक संब्ग होगा मद्द कर अपने जाब के परति है अपने कर्दब्र के परति है अपना बहुत अच्छा योगदान दे नान्यवाद्ध से अगरे हम बात करें यह थो होता है यूगदान पड़ाई के लिए यूगदान माता कटा करता ही है पर इस तुकि यह दिक्षा इतना एदाज इसमें कितना यो करना है कि हमारे कोई करने काम है तो हम बताओ लेकिन अपने अपनी लगन से काम करता रहा है बड़ी फुशी की बात है कि इसका जो है सल्व सड़ी का अपना बोटिंग था हो उसी में काम आपना है करते हैं तो हम इसमें काम नहीं होते हैं सबसे पहले हमें पर प्लस्तु लेवल पर ही अपना टार्ड़ी फिक्स कर लेना जाहिए और वो तरगेट को अचीव करने के बीच में बहुत सी मुश्कल आती है लिगन मुश्कल से गुबरा कर नहीं रहेना चाहिए कि अपने आपको भी बहुत ज्यादा मोटिबेट करना चाहिए और जहां से भी कोई स्टडी में अपना पात है उसको इसको लियर करना चाहिए और अपने मंदिल पर कहुंचना चाहिए बाकि इसी वरकार को नसे हैं यहां से देर हो जाना चाहिए और बहुत समय अगर हो सके तो स्पोर्स में भी पार्टिस्पेसिन जरूर करना चाहिए सब्सक्राइब को बात करते हैं तो बात करते हैं किस तरह से देखते हैं आप इस उपलब्धी को और आप क्या कहेंगे जो बीटे की उपलब्धी है मुझे बहुत एगरब है इसके उपर इसने बहुत अच्छी तरीक से जो आया पर पास की और बड़ी लगन के साथ मेहनत के साथ जब छोटी क्लस्टिज में था तभी से बड़ी लगन के साथ जो आप परत रहता था वैसे तो मैं स्कूल में रहती हूं हमारा मतलब स्कूल जो प्राइ प्रिक्षा की बात करें तो आप इसका योगदा रहा हूं तो इस तरह से आपने इस नोटिवेट करते थे बच्चे भाए बस मैं यही कहते थी कि कही न कहीं जो आया अपना मकिलोब जो एम है आपका उसकी तरफ आपने जो अलगन लगाकर पढ़ना है और उसको हा आप यहां पी जो है पराप कर ली और आज मुझे भी बहुत खुशी है कि इस अपने लक्षे तक पहुंच गिर आपका कहना कि हमारे गरभ है कि हमारे बेटे में इस मुझा पहुंचे हैं आई इनके यहां पर नाना नामी है उनसे बात करेंगे कि नाना नामी से ज़गार कहाता है और सकता है लिए अलुट मुझें यह उनसे बात करते हैं किस तरह से ईनका यह बात करेंगे रहा है तो किस तरह से अगया पी सदह करता है लिए नहीं करते हैं सकत्तास इसलिए कि सब्रुप आगाई एक सूत्र है कि दिली संकल्प और कड़ा परेशियम से बच्छा जो आगे बढ़ता है अगर सुनागे रूचिन जिया ये संकल्प आ जाए तो जी इगनमा कभी शीचे लिए रहता है कि अगर प्रेशियम से बच्छा के लिए करना चोटी बात नहीं है तो कि कई बार होता है कि कोई क्वेश्चन ऐसा होता है कि आप भी स्पीचिन बंस रहे हैं तो क्या होता भावा ऐसा भी कोई दिल था कि बच्छा फोन खाता था कि नाना जी यासी बात है तो उन्हें इसके प्रेश्चन का इसके अंदर मतवली बात होता था कुछ लेता है तो आप आप किपना क्या संदेश जो है यह वां को दिना चाहेंगे क्या आपके जो व्यहबीने के नारहाने में ने जो आएक हमीदुपल को नाम उपर गिया है और क्या संदेश आपको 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 आपक अपको आपको बहुत बहुत दन्यवाद है आप इस अपसर बन हमारे गार में आए तो हमारी गहर और धाया हो गया है और मेरा विट्या बहुत सब्क्राथ ने मेरा उतक्स बाच्पन ड़त फिर मैंने बोनमा बेटा खाना खाओ, हाँ आया नामी जी, फिर भिर पढ़ने बैठ जाना, फिर उसके बाद जब यहाँ बड़ी किलासों के त्यारी करने लगाए, तो मैंने आना इसके साथ हमिलने, तो यह पने कमरी में बांदू होता था, और इतना सर्दी परती थी ना, जोती थी, तो हम सब लोग ठंड में दूप सेखते थे, और यह बिलको दूप हो सेखता था, के बार इसको ठंड रच जाते तो इसको बुखार जाता था, तो भर मैंने बड़ा दुख लगता हुए, देख नहीं तपस्या मेरे उच्ची की, और मुझे इसके कमरे में जाकर मिलना पर तखा, और दान में हेलता था हुए, तो आज तपस्यारा में लाई हुए, आपके बोलना कर लिए है, आजी, आज तपस्यारा में लाई मेरे उच्ची की, हम बहुत खुश है, जब इसके ना दो बार यह परिक्षा यह हो भी ना, अनी यह हो पाया, तो भर हम ना भुरूते भी तो मैं आज को खाना में आती थी, उखने बुख लगता है, तो आप क्या सिलेश देना चाहेंगी जो यूगाना है आज? जबाते हैं अधन्यवाद, बद्वान जदन्यवाद है, बर में गड़े खुशिवी रदिना कुमारी कहने बड़ी नो करिया च्मझे है बद्ध पढ़ाय करा हाई नाद हुसिनी देन जाज क्या फिरेश जो जाहें दोहाजिरे का मिर परवे बच्चे है जो जो जब दिरे बच्चे आपके दिन दना खरेंगे यावाफ़ ना अगर आप कंसिस्टेंट रहेंगे तभी आपके दिन दना खरेंगे तब आपके दिन दना खरेंगे आप कुछ कर पाएंगे अचीव कर पाएंगे क्योंकि इसमें फैलियर्स का सामना भी बहुत करना पड़ता है तो अगर आप कंसिस्टेंट सी के साथ रहेंगे एफ़र्ट अगर आप अपके रहेंगे तो एक साल की एक रात की तो नहींत नहीं है इसकी तो पांच साल की नहींत है जो इसने अचीव किया है तो कंसिस्टेंट रहना बहुत जरूरी है इसमें और प्रेक्टिस इसके बाकी बहुत नहींत करता था जो आज इसका फर इसको मिला है आपके किपनी हल्प रहती थी किवकि होता है किवकि पार्थन की तरह जब भाय बहुत व्यप अच्छे इसमें कि नहींत करपए हैं तो उस टाइम थोड़ी से नोटिवेशन की ही हम है थाए एक ऑगर आप कंसिस्टेंट रहेंगे और एफेर्ट करेंगे तो अगर आप effort put करेंगे तो आप शॉरली ही अपने ड्रीम को अपने एम को अचीव करेंगे दने बाद आपको बात करने के लिए तो यह का हमारे साथ बिने कमार का परिवाजना ने जो आई पेसिक प्रिक्षा क्लियर की है और आपको बता दें कि यह जो इनुने में प्रिक्षा क्लियर की है, यह तीन बाद जो है इसमें फेल हो वे इसके बाद दिन चौती बाद जो इस प्रिक्षा क्लियर किया है हमेरे पुर से इंगे नूज के लिए समीत राठाउर की रिपोर्ट